Hello everyone, welcome to Bluebell online study. Friends, इससे पहले के वीडियोस में हमने डिस्ट्रिक्ट शिमला को बहुत ही अच्छे से कंप्लीट हिस्ट्री, माउंटेन्स, रिवर्स, जितने भी फेयर एंड फेस्टिवल्स होते हैं शिमला डिस्ट्रिक्ट में, उन सभी को हमने बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया है। तो उसी तरह हम district bilaspur के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो को तीन पार्ट्स में डिवाइड किया है। कंप्लीट bilaspur डिस्ट्रिक्ट को बहुत ही अच्छे से डिस्कस करेंगे और लास्ट में इसके एमसीक्यूज और वन लाइनर क्वेश्चंस को भी हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं। bilaspur जिले का गठन 1 जुलाई उन्नीस सौ चौवन ईस्वी को हुआ था। bilaspur जिले का मुख्यालय bilaspur में ही है और जनसंख्या घनत्व 2011 के अनुसार तीन सौ सत्ताईस है। और इसके अलावा bilaspur में साक्षरता दर चौरासी पॉइंट फाइव नाइन परसेंट है 2011 के जनगणना के अनुसार और कुल क्षेत्रफल है एक हज़ार एक सौ सतासठ किलोमीटर। और अगर हम परसेंटेज की बात करें तो दो पॉइंट दस परसेंट है। इसके अलावा लिंग अनुपात है bilaspur का नौ सौ इक्यासी और शिशु लिंग अनुपात है नौ सौ। district bilaspur में एक सौ छिहत्तर ग्राम पंचायतें हैं और विधानसभा क्षेत्र चार है। और उसी तरह विकासखंड क्षेत्र bilaspur में चार है और उपमंडल भी चार है। कुल गांव की अगर हम बात करें district bilaspur में तो एक हज़ार इकसठ है और इस एक हज़ार इकसठ में कुल आबाद गांव है नौ सौ पैंसठ। तहसीलें हैं bilaspur डिस्ट्रिक्ट में चार और उप तहसीलें हैं तीन। इसके बाद नेक्स्ट है फ्रेंड्स, district bilaspur के भौगोलिक स्थिति के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। ये कंप्लीट मैप हो गया फ्रेंड्स। मैं यहाँ पे मैप बनाती हूँ। जैसे ये bilaspur है, ये हिमाचल प्रदेश के दक्षिणी पश्चिम में स्थित है bilaspur, ठीक है। और इसकी समुद्र तल से ऊंचाई है bilaspur की छह सौ दस मीटर। और इसके पूरब में अगर मैं मैप यहाँ पे बना लेती हूँ ताकि थोड़ा क्लियर हो जाए, यहाँ पे आ गया फ्रेंड्स उत्तर, उत्तर के नीचे आता है दक्षिण, और उसके बाद अगर यहाँ पे हम बात करें तो यहाँ पे आएगा पश्चिम और पश्चिम के बिल्कुल सामने आता है पूरब। और bilaspur कहाँ पे स्थित है? हिमाचल प्रदेश के दक्षिण पश्चिम भाग में। तो ये दक्षिणी पश्चिम भाग हो गया। अब देखिए यहाँ पे पूरब में bilaspur की जो बाउंड्री है वो एक तो मंडी को टच कर रही है, कर रही है ना, मंडी के साथ साथ ये सोलन को भी टच कर रही है। ये देखिए, ये सभी बाउंड्रीज यहाँ से होते हुए ये टच कर रही है। पूरब में bilaspur की बाउंड्री मंडी को टच करती है और सोलन को टच करती है और दक्षिण में सोलन को टच करती है। तो यहाँ कंफ्यूज नहीं होना है, पूरब में टच करती है मंडी और सोलन और दक्षिण में टच करती है bilaspur की बाउंड्री सोलन को। और पश्चिम की हम बात करें, यहाँ हो गया पश्चिम, पश्चिम में पंजाब को टच करती है bilaspur की बाउंड्री और उत्तर में हमीरपुर और मंडी की बाउंड्री को टच करती है bilaspur डिस्ट्रिक्ट। और इसके अलावा उत्तर पश्चिम में, उत्तर पश्चिम कहाँ हुआ, इन दोनों के बीच में, ये पश्चिम है ये उत्तर है, इन दोनों के बीच में उत्तर पश्चिम हो गया। यहाँ पे बाउंड्री टच करती है district bilaspur की ऊना।
ये देखिए यहीं पे ये ऊना। ठीक है, तो आई होप ये क्लियर हो गया होगा। सभी एक बार फिर से रिवाइज कर लेते हैं। पूरब में district bilaspur की बाउंड्री टच करती है मंडी और सोलन को, दक्षिण में टच करती है सिर्फ सोलन को, और पश्चिम में पंजाब को टच करती है bilaspur की बाउंड्री, और उत्तर में हमीरपुर और मंडी को टच करती है। और इसके अलावा उत्तर पश्चिम में, यहाँ पे हो गया, उत्तर पश्चिम में ये टच करती है ऊना। तो ये सभी बाउंड्रीज थी जो district bilaspur के बाउंड्रीज को टच करती है। और इसके अलावा सतलुज नदी bilaspur को दो भागों में बांटती है। इसके बाद फ्रेंड्स हम bilaspur में जो पहाड़ियां हैं उनके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। bilaspur को पुराने समय में कहलूर के नाम से जाना जाता था। इसके अलावा सात धार कहलूर भी bilaspur को ही कहा जाता है क्योंकि यहाँ पे सात पहाड़ियां हैं। उन्हीं सात पहाड़ियों के बारे में हम बहुत ही अच्छे से डिस्कस करेंगे। सबसे पहले पहाड़ी का नाम है फ्रेंड्स नैना देवी पहाड़ी। नैना देवी पहाड़ी bilaspur में स्थित है और इस पहाड़ी की ये अहम बात है कि यहाँ पे नैना देवी माता का मंदिर है और इसकी समुद्र तल से ऊंचाई है 1219 मीटर। और इसके अलावा कोट कहलूर किला और फतेहपुर किला भी नैना देवी पहाड़ी में ही स्थित है। तो तीन पॉइंट्स निकल कर आते हैं। सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि नैना देवी की पहाड़ी स्थित है bilaspur में। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि इस पहाड़ी में नैना देवी जी का मंदिर है और इस मंदिर की समुद्र तल से ऊंचाई है फ्रेंड्स 1219 मीटर। और तीसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि कोट कहलूर किला और फतेहपुर किला भी नैना देवी की पहाड़ी में स्थित है। उसके बाद नेक्स्ट है फ्रेंड्स कोट पहाड़ी या कोट धार। ये भी bilaspur में स्थित है क्योंकि हम bilaspur की पहाड़ियों के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। मैं बार-बार इसीलिए रिवाइज कर रही हूँ क्योंकि अभी हम bilaspur के बारे में पढ़ रहे हैं कि झांझियार धार, कोट पहाड़ी धार, नैना देवी पहाड़ी धार, ये सभी bilaspur में है। जब सेपरेटली क्वेश्चन पूछा जाता है तो कंफ्यूजन रहती है। कोट पहाड़ी या कोट पहाड़ी धार ये भी स्थित है bilaspur में। कोट धार में वचरेटू किला है, ये तो क्लियर हो गया। वचरेटू किला के अलावा भी बछेज, नोड़ा, शिवाला और डगोगा मल्होट रियासती काल में बने दुर्ग भी हैं। और इसके अलावा नेक्स्ट है फ्रेंड्स झंझियार धार, ये भी bilaspur डिस्ट्रिक्ट में स्थित है और सीर खड्ड इसे दो भागों में बांटता है। यहाँ पर गुग्गा घेड़वी और देवी भडोली का मंदिर है। नेक्स्ट धार है तीथून धार, तीथून किला है और इसके अलावा पीर बियानु मंदिर भी तीथून धार में स्थित है और नौरंगगढ़ किला भी इसी पहाड़ी में स्थित है। और इस पहाड़ी की सबसे ऊंची चोटी का नाम है सरयून और इसकी समुद्र तल से ऊंचाई है 1350 मीटर। उसके बाद नेक्स्ट है फ्रेंड्स रतनपुर पहाड़ी या धार। पहाड़ी और धार, धार लोकल भाषा में बोला जाता है पहाड़ी को, तो दोनों ही ध्यान रखना है। इस पहाड़ी पर रतनपुर किला है, जैसे कि इसके नाम से ही पता चल रहा है। स्टोरी ये है कि रतनपुर किला में डेविड अक्टरलोनी ने गोरखा कमांडर अमर सिंह थापा को हराया था। उसके बाद नेक्स्ट है बहादुरपुर पहाड़ी या धार, ये भी स्थित है district bilaspur में और यहाँ पर बहादुरपुर किला स्थित है।
जो 1980 मीटर की ऊंचाई पर स्थित है और इसकी वजह से ये बिलासपुर का सबसे ऊंचा स्थान भी है। बहादुरपुर किला राजा विजय चंद का ग्रीष्मकालीन आवास था। नेक्स्ट है फ्रेंड्स बंदाला धार। बंदाला धार सतारह किलोमीटर लंबी है। तो ये जितने भी सात इंपॉर्टेंट पहाड़ियाँ या धार थी उन सभी के बारे में हम डिस्कस कर चुके हैं। इसके बाद फ्रेंड्स अब हम नदियों के बारे में डिस्कस करते हैं। बिलासपुर में एकमात्र नदी है जिसका नाम है सतलुज नदी। सतलुज नदी कसौल से बिलासपुर में प्रवेश करती है और कसौल स्थित है फ्रेंड्स डिस्ट्रिक्ट मंडी में। जब कसौल से बिलासपुर में प्रवेश करती है फिर वो नेला गांव से बिलासपुर को छोड़कर पंजाब में प्रवेश करती है। तो यहाँ से एंट्री पॉइंट और एग्जिट पॉइंट दोनों ही ध्यान रखना है। सबसे पहला पॉइंट तो यही है कि बिलासपुर में एक नदी एकमात्र नदी है जो प्रवाहित होती है जिसका नाम है सतलुज नदी। दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ये कसौल बिलासपुर में एंट्री होती है और कसौल स्थित है फ्रेंड्स डिस्ट्रिक्ट मंडी में। और जब वो बिलासपुर में एंटर होती है कसौल से तो उसके बाद वो नेला गांव से बिलासपुर को छोड़कर एग्जिट हो जाती है और एंट्री करती है पंजाब में। और इसके बाद बिलासपुर जिले में अलीखड़, गंभर, सीरखड़ ये तीनों ही सतलुज नदी की सहायक नदियां हैं। इन तीनों के बारे में भी डिस्कस कर लेते हैं। अलीखड़ अलीखड़ सोलन के अर्की से निकलकर कोठी हरार से बिलासपुर में प्रवेश करती है और अलीखड़ बेरी घाट के पास सतलुज में मिलती है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स गंबरखड़। गंबरखड़ शिमला जिले से निकलकर नेरी गांव में बिलासपुर में प्रवेश करती है और डंगरान के पास गंबरखड़ सतलुज में मिल जाती है। तो एंट्री और एग्जिट दोनों ही ध्यान रखना है। उसके बाद नेक्स्ट है सीरखड़। सीरखड़ बलघर के पास सुक्करखड़ में मिलती है और सीरखड़ हटवार से बिलासपुर में प्रवेश कर सेरी के पास सतलुज नदी में मिलती है। तो इस तरह से ये इंपॉर्टेंट हो जाता है फ्रेंड्स कि सतलुज नदी के डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में अलीखड़, गंबरखड़, सीरखड़ ये तीनों ही खड़ डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में सतलुज नदी की सहायक नदियां हैं। इसके बाद हम बिलासपुर जिले में टैंक और टोबा के बारे में डिस्कस करेंगे। टैंक को ही स्थानीय भाषा में टोबा बोला जाता है। टैंक सांगवाना, इस टैंक का निर्माण किया था फ्रेंड्स राजा विजय चंद ने। और इसके अलावा बिलासपुर में tank Kasol, tank Jamthal, tank Rewalsar और टैंक नैना देवी, ये तीनों ही टैंक स्थित हैं फ्रेंड्स डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में। तो ये दोनों यहाँ से आपको इजीली याद रहेगा, स्वार घाट टैंक और जगत खाना टैंक। इन दोनों का निर्माण अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में राजा हीराचंद के द्वारा किया गया है। और इसके अलावा जबकि टैंक सांगवाना, इसका निर्माण राजा विजय चंद ने करवाया। इसके बाद हम डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर के जितने भी चश्मे या झील हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे। बिलासपुर जिले में बस्ती और लुट जलप्रपात स्थित है, तो ये दोनों ही जलप्रपात का नाम याद रखना है। और इसके अलावा यहाँ पे औषधीय जल वाले दो चश्मे भी स्थित है, जो एक स्वारघाट के समीप ददराना में स्थित है, दूसरा गांव बस्सी के समीप है। नेक्स्ट है फ्रेंड्स झील। बिलासपुर में गोविंद सागर झील है जो हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी मानव निर्मित झील है। मानव निर्मित झील का मतलब होता है फ्रेंड्स जिसे इंसानों के द्वारा बनाया गया है, उसे मानव निर्मित कहा जाता है। इस झील का निर्माण सतलुज नदी के पानी से हुआ है। भाखड़ा बांध इसी नदी पर बना है और इस झील का क्षेत्रफल है फ्रेंड्स एक सौ अट्ठासठ वर्ग किलोमीटर। और देश के प्रथम प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू ने भाखड़ा बांध की आधारशिला 1955 ईस्वी में रखी थी और इस बांध की ऊंचाई 225 मीटर है तथा ये बांध उन्नीस ईस्वी में बनकर तैयार हुआ था। इसके नेक्स्ट वाले पार्ट में फ्रेंड्स हम बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट के इतिहास के बारे में डिस्कस करेंगे कि किन किन राजाओं ने बिलासपुर में राज किया था। आई होप कि आपको मेरा एफर्ट पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you so much.